तो आज हमारा टोपिक है इंफ्रा हायोड मसल के बारे में ओके पहले देखते हैं इंफ्रा हायोड मसल का मतलब क्या होता है कियों इसे किस लिए इंफ्रा हायोड मसल कहते हैं देखें यहां पर हें इससे कहते हैं इफ्रहायो उड़ मसल ओके देखिए हम पहरे देख लेतें यहाँ पर देख लेतें यहाँ पर लैंड मांक्स यह अ यह पारट एंडार्व वाला ओके अप div नुब्रियव स्तरी बार में पBBड़ते हैं तो इंफ्रहाय और मुसल टोटल कितनी है, 4 मुसल है, तो हम line to line मुसल के बढ़े में पड़ते हैं, देखिए यह रह गिया, यहाँ पर यह सकेप्यूला है ओके, देखिए हाईयोड से सकेप्यूला की तरफ हाईयोड से सकेप्यूला तक मुसल आती है, उसे कहते हैं ओमोहायोड ओके ओमोहायोड मुसल और उसके कितनी बैली होती है दो बैली होती है inferior और superior यह तो हमें पता है ओके अब देखते हैं दूसरी देखिए यहाँ पे मैंने blue pen से पता ही हायोड से कहा तब sternum तब ओके इस तरह से आती है जो thyroid cartilage के साथ जुड़ी होई नहीं होती है ओके इसे कहते हैं sternum दूसरी हो गई अब देखते हैं तीसरी यहाँ पे मैंने लिखिए थाइरो हायोड मत्तब कि जो हायोड बोन से thyroid cartilage तक जुड़ी होई होती है दोस्तों यह जो थाइरो थाइरो हायोड है वह बहुत चोटी से होती है यहाँ पे मैंने बहुत लंबी दिखाई है क्योंकि आप अच्छी ज़र से देख सकें देखिए थाइरोड से sturnum कुंसा होगा डा स्टन तैर देखिए नाम से र nostro जाता है माई स्टर्नो मतलब और थाइरोड मतलब 3 काइरोड और Agriculture सबूस्छ और और देखिए यहां पे sternohiroid, sternum मतलब sternum, higher मतलब higher bone, ओके तो देखिए मैंने यहां पे लिखा है कि thyroid और sternothiroid, यह दोनों कैसी मसल है, deep muscle मतलब वो नीचे का deep layer में आती है, और बाकी बची omohiroid और sternohiroid, वो कैसी मसल है, superficial muscle है, ओके देखिए, यह सारी की सारी infrared muscle को कौन supply करता है insacervicalis, मतलब insacervicalis, it is a part of cervical plexus, ओके, वो insacervicalis, infrahiod muscle को क्या करता है, supply करता है, तो हमारे next वीडियो में हम पढ़ेंगे, infrahiod muscle की no supply, insacervicalis, it is the most important, ओके, in head and neck region, जिसका, यह insacervicalis, पिछले वीडियो, हमारे carotid sheet में भी आया था, थोड़ा हमने वहाँ पर पढ़ लिया, अब थोड़ा, हम infrahiod muscle पढ़ने के बाद, हमारे दूसरे वीडियो में insacervicalis का काल देता हूं, तो this is all about infrahiod muscle, और आप infrahiod muscle के attachment, वो अच्छे तरह से, BDC में 102 पेज में पढ़ सकते हैं, ओके, तो this is all about infrahiod muscle, thank you everyone for watching our video, and please like, share, subscribe and also comment according to your view, thank you everyone, thank you for watching video,